नमस्कार, मैं वैशाली, मेरे इस YouTube channel में आपका स्वागत है। मेरी आज की रेसिपी है चिचिंडा आलू प्याज की सूखी सब्जी। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। चिचिंडा की सब्जी कई तरीके से बनाई जाती है। मैंने इससे पहले भी दाल डाल के कोकोनट के साथ बनाई है जो बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आज मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से बना रही हूँ इसको। और इसको मैंने ऐसे हल्का सा छील, आप इसको छील भी सकते हैं, ये बहुत ही सॉफ्ट है। इसको दो हिस्से में करके इस तरह से छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया है। और दो प्याज मैंने इस तरह से लंबाई में काटे हुए हैं और दो आलू को भी ऐसे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तड़के के लिए राई और जीरा है, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर है, दो छोटे चम्मच मिर्च पाउडर है। मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हो। 2 चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया हुआ है, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और तड़के के लिए तेल है। तो शुरू करते हैं चिचिंडे की सूखी सब्जी बनाना। मैंने यहाँ कढ़ाई रख दी है, गैस ऑन कर दिया है और अब मैं इसमें तेल डाल दूँगी। तेल गर्म होने देते हैं। तेल गर्म हो चुका है, मैं राई और जीरा डाल दूंगी। और गैस की आंच बिल्कुल ही कम रखी हुई है, तो इसमें मैं हल्दी पाउडर भी डाल दूंगी, मिर्च पाउडर भी डाल दूंगी। मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हो। और साथ ही धनिया पाउडर भी डाल दूंगी। अगर तेल ज़्यादा गर्म हो गया तो आप गैस ऑफ भी कर सकते हो। ये देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है और अब मैं इसमें चिचिंडा, आलू, प्याज सभी कुछ डाल दूंगी। अब अच्छे से मिक्स कर देंगे मसाले के साथ में आलू, प्याज और चिचिंडे को। अभी मैं इसमें नमक नहीं डाल रही हूँ, थोड़ी देर ऐसे ही भूनूंगी। मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसे ढक दूंगी और धीमी आंच पे ही सब्जी को पकने देंगे और बीच बीच में देखते रहना है। लगभग 2 से 3 मिनट हो गया है चिचिंडे की सब्जी को पकते हुए, तो एक बार फिर से देख लेती हूँ मैं, क्योंकि हम इसमें पकाने के लिए टमाटर और पानी का यूज़ नहीं कर रहे हैं, सूखी बना रहे हैं, तो ढक के ही पकाएंगे और बीच बीच में देखते रहना होगा ताकि नीचे से चिपके ना, जले ना। आप देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे से भुन रही है। ये देखिए कितने अच्छे से आलू में कलर आया है। तो अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अभी मैंने नमक इसलिए नहीं डाला है कि अभी पानी छोड़ देगा तो अच्छे से भुनेगी नहीं, तो पहले थोड़ा सा भून लेते हैं। तेल के साथ फ्राई हो जाती है सब्जी तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो लगभग 4 से 5 मिनट ऐसे भून लेंगे, उसके बाद नमक डालेंगे।
और फिर से ढक देते हैं। 2 से 3 मिनट बाद फिर से देख लेंगे, इसी तरह से मिला लेंगे। 2 से 3 मिनट और हो गया है चिचिंडे की सब्जी को पकते हुए, तो एक बार फिर से देख लेते हैं। और ये देखिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। बहुत ही अच्छे से सब्जी भुन रही है। दबा के देख लेते हैं आलू और चिचिंडा को भी। ये देखिए अच्छे सॉफ्ट होने लगे हैं। तब मैं इसमें नमक डाल दूंगी। ये देखिए चिचिंडा अच्छा सॉफ्ट था तो जल्दी से पक गया है। 10 मिनट के अंदर, अगर चिचिंडा नरम है तो 10 मिनट के अंदर सब्जी बन जाती है। अगर थोड़ा सा कड़क हो तो थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो आप सॉफ्ट होने तक उसे पका लें। तो मैं इसमें नमक डाल रही हूँ और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और नमक जब भी खाएं सेंधा नमक खाएं, हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। देखिए नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया। बस इसी तरह ढक दूंगी। अब फिर से 2 मिनट बाद देख लेंगे। आपने देखा ही कि आलू अभी पक चुका है। बस 4 से 5 मिनट और पका लेती हूँ, फिर सब्ज़ी हमारी तैयार हो जाएगी। और बिल्कुल धीमी आंच पे ही पकाना है। लगभग 3 से 4 मिनट मैंने चिचिंडा की सूखी सब्ज़ी को और अच्छे से पका लिया है। बहुत ही अच्छा कलर आ गया है सब्ज़ी का, बहुत अच्छे से भुन चुकी है। और मैं गैस ऑफ कर दूंगी, सब्ज़ी तैयार हो चुकी है। ये देखिए आलू पक चुके हैं ये, और चिचिंडा काफ़ी सॉफ्ट था तो वो भी देखिए पक गया है। 10 मिनट के अंदर ही सब्जी बन चुकी है। ये देखिए सब्जी तैयार हो चुकी है और अब मैं इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेती हूँ। गर्मा गर्म चिचिंडा आलू प्याज की सूखी सब्जी बनके तैयार है खाने के लिए। और इस सब्जी को आप रोटी, पराठा, पूड़ी के साथ खा सकते हो। और आपने देखा कि सब्जी जल्दी से तैयार भी हो जाती है। अगर चिचिंडा काफ़ी सॉफ्ट है तो 10 मिनट के अंदर सब्जी आराम से बन जाती है, नहीं तो उसको सॉफ्ट होने तक, नरम होने तक आप उसे पका लीजिए। 10 से 15 मिनट में सब्जी तैयार हो जाती है और खाने में टेस्टी भी लगती है। तो टिफ़िन के लिए, सुबह बनाने के लिए सब्जी बहुत ही अच्छी है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताना ना भूलें कि चिचिंडा आलू प्याज की सूखी सब्जी की रेसिपी आपको कैसी लगी। और मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।